नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। तीसरे कार्यकाल का कार्यभार संभालने के बाद इटली के दो दिनों के दौरे पर पीएम मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन में होंगे शामिल, कई बड़ी मीटिंग्स में लेंगे हिस्सा। अरुणाचल प्रदेश में फिर से बीजेपी सरकार, पेमा खांडू ने ली सीएम पद की शपथ, तो ओडिशा में शपथ लेते ही एक्शन में मांझी। जगन्नाथपुरी मंदिर के चारों कपाट खोले गए, किसानों और महिलाओं पर भी बड़ा फैसला। नायडू को नीतीश ने किया फोन, फोन पर दी सीएम बनने की बधाई, शपथ ग्रहण में नहीं हुए थे शामिल तो आरजेडी ने उठाए थे सवाल, नीतीश ने ओडिशा सीएम को भी दी शुभकामनाएं। NEET UG पर Supreme Court का बड़ा फैसला, पंद्रह स्टूडेंट्स के लिए दोबारा होगी परीक्षा, तो वहीं पेपर लीक की बात को धर्मेंद्र प्रधान ने नकारा, कहा नहीं हुआ कोई भ्रष्टाचार, कांग्रेस ने सीबीआई जांच की उठाई मांग। दिल्ली जल संकट पर Supreme Court में आज फिर हुई सुनवाई, Supreme Court ने दिल्ली सरकार को यमुना बोर्ड जाने को कहा, तो अतिरिक्त पानी पर हिमाचल सरकार ने खड़े किए हाथ। खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात पीएम मोदी के विदेश दौरे की। तीसरे कार्यकाल का कार्यभार संभालने के बाद पीएम मोदी दो दिनों के इटली के दौरे पर हैं। ये प्रधानमंत्री मोदी के तीसरे कार्यकाल का पहला विदेश दौरा है, जहां पीएम जी सेवन शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। भारत को इस शिखर सम्मेलन में इटली ने एक आउटरीच देश के तौर पर आमंत्रित किया है। पीएम मोदी की इस दौरान सात सदस्यीय देशों America, Britain, Canada, Germany, Italy, Japan और यूरोपीय संघ के राष्ट्राध्यक्षों से मुलाकात होगी। साथ ही इस दौरान पीएम मोदी कई नेताओं के साथ द्विपक्षीय बैठक भी कर सकते हैं। भारत इस दौरान वैश्विक चुनौतियों जैसे शांति, सुरक्षा, विकास और पर्यावरण संरक्षण का भी मुद्दा उठाएगा और इससे निपटने के लिए सभी देशों को एक विस्तृत रोड मैप बनाने का आह्वान भी करेगा। हर बार पीएम मोदी जाते हैं, लेकिन इस बार कांग्रेस पार्टी कह रही है कि छवि उनकी खराब हुई है, उसी को सुधारने के लिए जा रहे हैं।
ये बेवकूफ लोग हैं। आप ये समझिए, डेमोक्रेसी में तीसरी बार इलेक्ट होकर के आपका प्रधानमंत्री बिग लीग जी सेवन दुनिया का सबसे पावरफुल वो यूनियन है, ये समूह सबसे बड़ा, सबसे ताकतवर, और वहां आपको बुलाया जा रहा है। इसलिए बुलाया जा रहा है क्योंकि आपकी बातों को लोग सीरियसली लेते हैं पूरी दुनिया में।
और तीसरी बार जब जीत करके ये पहुंचेंगे, आप देखिएगा कि किस तरीके से स्वागत होता है। और अभी ये जो इमेज खराब होने की बात कांग्रेस पार्टी की तरफ से ये फ्रस्ट्रेशन के रूप में जो निकल रहा है, वो दिन दूर नहीं है। प्रधानमंत्री फिर अमेरिका जाने वाले हैं और अमेरिका में इस बार जो तहलका मचेगा पूरी दुनिया देखेगी, क्योंकि डेमोक्रेटिक लीडर्स के लिए जरूरी होता है कि बार-बार अगर आप चुन के आ रहे हैं और पूरी दुनिया में जितनी भी रेटिंग एजेंसीज हैं उसमें प्रधानमंत्री मोदी अव्वल रहते हैं, तो ये जो वो कहते हैं भाई अंगूर खट्टे हैं, वही कहानी है इनकी। कल तक कह रहे थे कमजोर सरकार, देखिए क्या हुआ आज फैसला। पीके मिश्रा साहब अभी भी उसी स्थान पर रहेंगे। बहुत ही important national security adviser NSA Doval साहब को रिपीट किया गया है। There is no change. मंत्रालय सारे बीजेपी के पास। तो ये लोग, कुछ लोगों की आदत होती है झाल बजाने की, तो इनको झाल बजाने दीजिए, विधवा विलाप करने दीजिए, इनकी बातों को इग्नोर किया जाए। अब तो वो चुने हुए प्रधानमंत्री हैं, वो हिंदुस्तान को रिप्रेजेंट करने वहां जा रहे हैं और ये लोग यहां फ्रस्ट्रेशन में, घृणा में ये लोग सल्क कर रहे हैं और इस तरह का घटिया बयान दे रहे हैं।
जी, तो अपने तीसरे कार्यकाल का कार्यभार संभालने के बाद पीएम मोदी जबरदस्त एक्शन में है, तो वहीं अलग-अलग राज्यों में बीजेपी सुपर एक्शन मोड में है। अरुणाचल प्रदेश में एक बार फिर से बीजेपी सरकार का गठन हो गया है। अरुणाचल प्रदेश में पेमा खांडू ने लगातार तीसरी बार मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। खांडू के साथ ग्यारह अन्य विधायक भी मंत्री बनाए गए हैं। तो वहीं ओडिशा में सीएम बनते ही सरकार एक्शन में आ गई है। मुख्यमंत्री के तौर पर पदभार संभालते ही सीएम मोहन चरण मांझी ने आज सुबह ही पुरी स्थित श्री जगन्नाथ मंदिर के चारों कपाटों को खोलने का आदेश दिया। इसके साथ ही सरकार ने बारहवीं सदी की भव्य मंदिर की तत्काल आवश्यकताओं को देखते हुए एक कोष स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। साथ ही किसानों को एमएसपी बढ़ाकर तीन हजार एक सौ रुपए प्रति क्विंटल करने का फैसला लिया गया। इसके साथ ही महिला सशक्तिकरण और बाल कल्याण के लिए नई सरकार ने सुभद्रा योजना को लागू करने का फैसला दिया है। अरुणाचल प्रदेश में भी शपथ समारोह हो चुका है, लेकिन ओडिशा के सीएम तो चौबीस घंटे हुए नहीं, एक्शन में आ गए।
देखिए, कांग्रेस पार्टी को कोई पूछ नहीं रहा है भाई, तीसरी बार वहां पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है अरुणाचल प्रदेश में और आप दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आ रहे हो, तो कुछ तो खासियत होगी पेमा खांडू साहब में या फिर भारतीय जनता पार्टी की नीतियों में। देखिए, एक बात समझने की, प्रधानमंत्री मोदी ने एक टेम्पलेट तैयार कर दिया है राज्य की सरकारों के लिए। आपके पास इतनी सारी जो केंद्र की योजनाएं हैं, आप उसको ही नब्बे फीसदी या हंड्रेड परसेंट उसको जमीन में लाने की कोशिश करें। आप फिफ्टी सिक्सटी परसेंट भी उसमें सक्सेसफुल हो गए, आपका काम हो जाएगा। लेकिन यहां तो बहुत सारे लोग बोल रहे हैं आदिवासी बना दिया, आदिवासी बना दिया, है हार्डकोर संघी बने हैं। इसलिए पहला जो फैसला है वो प्रभु जगन्नाथ के चरणों में चारों जो अभी तो बहुत कहानी आएगी, वो आईएएस ऑफिसर भाग गया है, कितनी जमीनें लूट वहां पे हुई है, उस सब का हिसाब किताब भी होगा। और उड़ीसा के अंदर हिंदुत्व फिर से चमकेगा, दमकेगा। ये अभी तो बस शुरुआत है।
जी, अब बात करते हैं विपक्ष की, जो कल तक नीतीश कुमार को लेकर कई सवाल खड़े कर रहा था, पर आज विपक्ष की बोलती बंद हो गई है। दरअसल कल चंद्रबाबू नायडू का शपथ समारोह था, पर इस समारोह में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के शामिल नहीं होने को लेकर चर्चा तेज हो गई थी। आरजेडी ने सवाल उठाते हुए कहा कि एनडीए में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है, लेकिन आज की अपडेट ये है कि नीतीश कुमार ने कल ही चंद्रबाबू नायडू को फोन किया था, मुख्यमंत्री बनने की बधाई दी थी। उन्होंने कहा कि श्री नायडू के नेतृत्व में आंध्र प्रदेश के विकास को और गति मिलेगी। तो वहीं नीतीश कुमार ने मोहन चरण मांझी को भी ओडिशा के सीएम के रूप में शपथ लेने पर बधाई और शुभकामनाएं दी है। कल तक तो विपक्ष कह रहा था कि एनडीए में फूट है, नीतीश अलग हो जाएंगे, लेकिन उन्होंने तो बधाइयां भी दी हैं।
तो देखिए, ये लोग फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं, हर जगह कहानी गढ़ रहे हैं, हर जगह कभी महाराष्ट्र में पार्टी को तोड़ रहे हैं, सरकार को गिरा रहे हैं, कभी बिहार में सरकार को गिरा रहे हैं, कभी जो है चंद्रबाबू नायडू जो है बिल्कुल विद्रोह कर रहे हैं, वो सुनाया जा रहा है योगी और मोदी में झगड़ा। ये लोग, इनके पास कोई काम बचा नहीं। They have been rendered unemployed. कुछ दिनों के बाद ये विपक्षी पार्टियां जो है बोलेंगी कि भाई हम लोगों को कुछ जो है कुछ काम दिया जाए। काम क्या है? काम यही अफवाह उड़ाने का। नीतीश कुमार ने जो सभ्यता है, जो तरीका है, आपने शपथ ले लिया, आज जो है उन्होंने बधाई दे दी। भाई आप एक जगह बंद करते हो, कांग्रेस की सरकार बनी तो आपने भीड़ इकट्ठा कर लिया, जो लोग भीड़ में इकट्ठा थे मालूम चलता है चुनाव के बाद जब चुनाव आता है आपस में ही लड़ना शुरू आप लोग कर देते हो। भाई मुझे एक बात समझ में नहीं आती, अभी ताजा ताजा सरकार बनी है, कुछ फैसले हो रहे हैं, कोई चीजें आ रही है, सौ दिन का टारगेट किया गया है। आप ये पूछो कि सौ दिन सौ दिन का जो प्रधानमंत्री कह रहे हैं या बीजेपी कह रही है वो क्या है सौ दिन का एजेंडा, हमें बताएं। देश को जानने का अधिकार है कि सौ दिन में आप क्या करेंगे। इतना जो प्रचार हो रहा है कि सौ दिन का एजेंडा, सौ दिन का, तो सौ दिन में आप क्या करने वाले हैं, ये सवाल पूछे तो इसका इसमें सरकार को जवाब देना पड़ेगा कि भाई आप सौ दिन का एजेंडा आप बातचीत कर रहे हो तो जनता को मालूम होना चाहिए भाई सौ दिन में क्या होने वाला है। लेकिन क्या है कि आपको तो एक पॉजिटिव, एक सकारात्मक विपक्ष की भूमिका नहीं निभानी है।
मुझे गाली दी, दी जा रही है तो मुझे ये किया जा रहा है, मीडिया से लड़ना है, एलजी से लड़ना है, Supreme Court के फैसले के ऊपर सवाल उठाना है, हाई कोर्ट के जजेस को घेरना है, यही काम इन लोगों का बच गया है। Very pathetic. और यही स्थिति रही तो इस बार जो भूल चूक लेनी देनी हुई है बीजेपी के द्वारा, दो हज़ार उनतीस में फिर मौका भी नहीं मिलेगा।
जी, अब बात करते हैं नीट परीक्षा को लेकर हो रहे भारी बवाल की। नीट परीक्षा रिजल्ट विवाद मामले में Supreme Court में आज सुनवाई हुई। नीट एग्जाम में धांधली को लेकर दायर तीन याचिकाओं पर आज सुनवाई हुई है। एनटीए ने नीट में ग्रेस मार्क्स वाले छात्रों को दोबारा परीक्षा देने का विकल्प दिया है। इस तरह से अब पंद्रह छात्रों को दोबारा परीक्षा देना पड़ेगा। उनका स्कोर कार्ड रद्द कर दिया गया। फिर से एग्जाम तेईस जून को होगा और रिजल्ट तीस जून तक घोषित किए जाएंगे। वहीं Supreme Court ने नीट काउंसलिंग पर रोक लगाने से इनकार कर दिया, तो वहीं केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने पेपर लीक होने के आरोपों को खारिज कर दिया है। उन्होंने कहा कि इसका कोई सबूत नहीं है, कोई भ्रष्टाचार नहीं हुआ है। धर्मेंद्र प्रधान ने यह भी कहा कि दोषियों को सजा मिलेगी, पारदर्शिता के साथ कार्रवाई होगी, निष्पक्षता के साथ परीक्षा पूरी होगी। तो इधर कांग्रेस नेता गौरव गोगोई ने सीबीआई से जांच कराने की मांग की है। उन्होंने कहा कि सरकार इस विषय पर चर्चा करने से भाग रही है। आज Supreme Court में क्या हुआ और जिस तरह से धर्मेंद्र प्रधान कह रहे हैं कि कोई भ्रष्टाचार नहीं हुआ है, लेकिन कांग्रेस पार्टी सीबीआई जांच की मांग क्यों कर रही है?
देखिए, अभी एक कांग्रेस पार्टी सीबीआई की जांच की मांग करेगी और कल कहेगी भाई सीबीआई जो है ये तो बीजेपी की जो है एजेंसी हो गई, यही कह रहे थे ना। एक स्टैंड पर रहना चाहिए, लेकिन what ever said and done, ये कहानी अलग है। अगर देश के बच्चों को जो एग्जाम दे रहे हैं उनके दिलो दिमाग में अगर जरा सा भी डाउट है कि ये जो परीक्षा हो रहा है इसमें गड़बड़ी होती है, उस डाउट को खत्म करने की जिम्मेदारी सरकार की है। धर्मेंद्र प्रधान इधर उधर की बातें ना करें कि भ्रष्टाचार नहीं हुआ, चलिए भाई भ्रष्टाचार नहीं हुआ, पेपर लीक नहीं हुआ, चलिए भाई पेपर लीक नहीं हुआ, तो फिर ये बवाल क्यों मच रहा है? बवाल इसलिए मच रहा है कि ये एनटीए जो है एक इनकॉम्पिटेंट बॉडी है। आप आपसे संभल नहीं रहा। अभी तक आठ दस बड़े बड़े अधिकारियों को सस्पेंड कर देना चाहिए था। लोगों का विश्वास जो रिस्टोर करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टीवी पे मैं देख रहा था, बच्चे रो रहे हैं कि मेरा तो जीवन खत्म हो गया। अगर बच्चे ये जो तैयारी कर रहे हैं आठ आठ घंटा, दस दस घंटा, बारह बारह घंटा, स्टूडेंट तो ऐसे ऐसे हैं जो दिन में सोलह सोलह घंटा तैयारी करते हैं, खून पसीना बहाते हैं, अगर उनके मन में अगर ये भाव आ जाए तो फिर ये सिस्टम क्या करना, उठा के बाहर फेंको इन सब चीजों को। भाई यूपीएससी में तो गड़बड़ नहीं होती इस तरह से, कैट के एग्जाम में तो नहीं होता, इसमें क्यों हो रहा है?
हेड्स मस्ट रोल, लोगों को पनिश करना पड़ेगा, जो लोग इसके लिए अकाउंटेबल हैं उनको सजा देना पड़ेगा सरकार को। आप चीजों को घुमा दे रहे हो। पेपर लीक नहीं हुआ, सबको मालूम है पेपर लीक नहीं हुआ, लेकिन फिर ये बवाल क्यों मच रहा है? ग्रेस मार्क्स आपने दे दिया, किस आधार पर दिया? कल तक तो आप कह रहे थे कि सब कुछ ठीक है, Supreme Court में जाते ही आपकी घिग्गी बन गई। This is not done. बच्चे जो मेहनत कर रहे हैं उनका विश्वास अगर जरा सा भी डिगता है वो बिल्कुल खतरनाक है, ये मान के चलना चाहिए। और सरकार से ये उम्मीद है लोगों को कि अभी जो पार्लियामेंट सेशन आएगा, एक कानून ऐसा निकलना चाहिए कि ये गड़बड़ियां करने वाले, बच्चे के भविष्य के साथ खेलने वाले लोग, ये पेपर लीक करने वाले लोग, एग्जाम में गड़बड़ियां फैलाने वाले लोग, ये लोग, इनकी सजा उम्र कैद से कम नहीं होनी चाहिए। ये किसी को भी अलाउ नहीं किया जा सकता कि हमारे बच्चों के भविष्य के साथ ये लोग खिलवाड़ करें।
जी, आज की आखिरी खबर में बात दिल्ली जल संकट की। दिल्ली में जल संकट से लोग परेशान हैं। टैंकर देखते ही लोग पानी के लिए दौड़ जा रहे हैं। पानी की किल्लत को लेकर अब Supreme Court में भी संग्राम जारी है। Supreme Court में केजरीवाल सरकार ने आज कहा कि टैंकर माफिया Haryana से दिल्ली में आते हैं, इसलिए दिल्ली सरकार उन पर कार्रवाई नहीं कर सकती है। साथ ही आज Supreme Court ने यमुना नदी बोर्ड को निर्देश दिया है कि वो जल्द से जल्द बैठक बुलाए और दिल्ली में जल संकट से निपटने के लिए अतिरिक्त एक सौ बावन क्यूसेक पानी छोड़ने के दिल्ली सरकार के अनुरोध पर शीघ्र निर्णय ले। इसी बीच दिल्ली वासियों को हिमाचल प्रदेश सरकार ने झटका दिया है। हिमाचल प्रदेश ने अब Supreme Court में अपने पिछले बयान से पलटते हुए कहा कि उसके पास अतिरिक्त पानी नहीं है। हिमाचल सरकार ने भी हाथ खड़े कर दिए हैं। अब आगे क्या होगा?
ये तो संजय सिंह कह रहा था, आतिशी कह रही थी कि हमने तो बात कर ली सुक्खू की सरकार से, सुक्खू जी मान गए, वो तो पानी भेजने को तैयार थे, ये Haryana वाले रोक रहे हैं। और इसलिए Supreme Court ये लोग गए कि Supreme Court से एक बयान आ जाए Haryana के खिलाफ तो राजनीति हमारी चमक जाएगी, फिर हम ये कह सकेंगे कि भाई देखिए दिल्ली के साथ जो है सौतेला व्यवहार हो रहा है, ये बीजेपी की सरकार जो Haryana में है वो पानी नहीं भेज रही है, रोक रही है। लेकिन हो गया उल्टा, उल्टा यूं हो गया कि Supreme Court से डांट पड़ी, लताड़ पड़ी और ये साफ साफ Supreme Court की तरफ से कह दिया गया कि आपस में आप लोग सलटो। Supreme Court को भी शायद ये बात समझ में आ गई कि हम कुछ बोलेंगे ये लोग उसका राजनीतिक फायदा उठाएंगे। इन्होंने कहा कि हर साल तुम आ जाते हो, और ये सारी चीजें जो हम लोग कर रहे हैं ये नजीर नहीं बनेगा, it will not become an example, क्योंकि मुझे मालूम है कि आप लोग कुछ काम करोगे नहीं, फिर अगले साल आ जाओगे। उनसे पूछा गया कि भाई ये जो दिल्ली के अंदर टैंकर माफिया चल रहा है उस पर एक्शन क्यों नहीं ले रहे? भाई एक्शन कैसे लेंगे, सब इन्हीं के लोग हैं, सब इन्हीं के लोग हैं, बिना सरकार के, बिना अधिकारियों के, बिना नेताओं के, बिना एमएलए के इस तरह का ऑर्गेनाइज्ड क्राइम हो सकता है? नहीं हो सकता। जल विभाग केजरीवाल सरकार के पास है, तो अपने लोगों तो ये पकड़ेंगे नहीं। क्या कह दिया कि भाई ये तो Haryana से ऑपरेट होता है, दिल्ली की गली गली में ये टैंकर वाले घूम रहे हैं और ऑपरेट कहां से हो रहा है? वो हो रहा है Haryana से। तो अगर आपसे काम नहीं होता, अगर आपसे जो है ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, इस्तीफा दो, किसी दूसरे व्यक्ति को बनाओ। कोई जरूरी थोड़ी आतिशी मार्लेना ही सारा काम देखेगी। Aam Aadmi Party में और कोई ढंग के लोग नहीं है क्या जो इसका निदान कर सकते हैं? उनको मौका देना चाहिए। लेकिन क्या किया जाए, जब मुखिया ही जेल के अंदर में है तो फिर इसका ना आगे नात ना पीछे पकड़ा। ये तो सरकार जो है यही कॉमेडी करेगी और पिसेगी दिल्ली की आम जनता।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital tv. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital tv को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।